नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए चलते हैं खबरों की ओर। मंडला बॉर्डर स्थित मनेरी में स्टील प्लांट में ब्लास्ट, तीन मजदूर झुलसे, दो मजदूरों की हालत गंभीर। जबलपुर-मंडला बार्डर स्थित मनेरी औद्योगिक क्षेत्र में 14 सितंबर की रात स्टील प्लांट में एक बार फिर बड़ा हादसा हुआ। प्लांट में ब्लास्ट होने से तीन मजदूर बुरी तरह झुलस गए। तीनों को जबलपुर के निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया। यहां दो की हालत नाजुक बताई जा रही है। फैक्ट्री को सील कर दिया गया। जबलपुर-मंडला से लगे मनेरी औद्योगिक क्षेत्र स्थित भूमिया इस्पात कंपनी में मंगलवार की रात जोरदार विस्फोट हुआ। विस्फोट इतना शक्तिशाली था कि उसकी आवाज़ आसपास के इलाकों तक सुनाई दी। इस विस्फोट में वहां पर काम कर रहे विकास साकेत, शंकरलाल मरावी और सुरेश पटेल नाम के मजदूर गंभीर रूप से झुलस गए। तीनों को जबलपुर के निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इस प्लांट में सरिया बनाने का काम किया जाता है। हादसा उस समय हुआ जब सरिया बनाने का काम किया जा रहा था। उसी समय भट्टी में कुछ तकनीकी खराबी आने से जोरदार ब्लास्ट हो गया। इस हादसे में पास में ही काम कर रहे तीनों मजदूर पिघले लोहे की चपेट में आकर बुरी तरह से झुलस गए। मंडला जिला प्रशासन ने घटना की जांच होने तक प्लांट को सील कर दिया है। मनेरी पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी। बता दें कि इसी प्लांट में छह महीने पहले भी ब्लास्ट हुआ था। तब छह मजदूर घायल हुए थे, एक मजदूर की मौत हो गई थी। उस घटना के बाद भी फैक्ट्री को सील कर दिया गया था। लंबे समय बाद फिर से प्लांट चालू हुआ था। फिर हादसा होने पर मंडला प्रशासन ने जांच के निर्देश दिए हैं। हम दिखाते रहे लगातार खबरें, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।